Hello friends, मैं आप लोगों का अपने educational channel ACIS classes पे स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको मालूम है, किसी भी एग्ज़ाम में अच्छे अंक पाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि उसका जो लेटेस्ट SYLLABUS है, जो उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है, उससे प्रिपरेशन किया जाए। तो आज फ्रेंड्स हम लोग बात करने वाले हैं SSC CGL SYLLABUS के बारे में, इसको किस प्रकार से डाउनलोड किया जा सकता है इसके ऑफिशियल वेबसाइट से। दूसरा, हम लोग इसको डिटेल समझने वाले हैं कि इसमें किस किस SYLLABUS में क्या क्या चीज़ों को पढ़ना है। तीसरा, हम लोग इसके एग्ज़ाम पैटर्न को देखने वाले हैं कि इसमें कौन से SYLLABUS से या कौन से भाग से किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं और कितने क्वेश्चंस आते हैं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे, आपको पूरा डिटेल SYLLABUS मिलने वाला है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको इसके SYLLABUS को डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या है, अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है या आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसको ओपन कर लेना है। उसमें आपको एसएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको आप लोगों को लिखना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। सिंपली इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है S S C S S C dot N I C dot in, ये जो है आपका इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। तो इस ऑफिशियल वेबसाइट को आप लोगों को क्या करना है, सिंपली सर्च कर देना है। तो sorry, I have not on my internet. तो इसको आप लोगों को सिंपली सर्च कर देना है। सिंपली सर्च करने के बाद अगर आप इसको सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस निकल कर के आएगा जो आपके नेट के क्वालिटी पे डिपेंड करेगा। फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस वेबसाइट पर रजिस्टर्ड होंगे तो आप लोगों को इसका रजिस्टर रजिस्ट्रेशन नंबर होगा और आप लोगों का एक पासवर्ड भी होगा। अगर आप इस पर एक नए यूज़र हैं तो आप लोगों को सिंपली नीचे आकर के करना है। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड है तो इसमें आप डाल करके लॉगिन भी हो सकते हैं, या आप नए यूज़र है, फ्यूचर में इस एग्ज़ाम को देना चाहते हैं तो आपको इस स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पर नीचे आते जाना है। यहाँ पर आप लोगों को जो दिख रहा है या लेटेस्ट न्यूज़ वाला जो पोर्शन है, यहीं से हम लोग क्या करने वाले हैं, इसके SYLLABUS को डाउनलोड करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, ध्यान ये रखना है कि कोई भी एग्ज़ाम के नोटिफिकेशन जिस तारीख को जारी होता है उसी में उसका SYLLABUS, लेटेस्ट SYLLABUS दिया जाता है। तो जैसा कि हम सबको मालूम है कि SSC CGL का जो नोटिफिकेशन है 2021 के लिए, सॉरी 2021 के लिए, यानी इस ईयर का जो नोटिफिकेशन है वो आपको आया है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को। तो हम लोगों को जाना है ट्वेंटी नाइन दिसंबर में और देखना है उस दिन हम लोगों को। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन दिसंबर में आप लोग समझ पा रहे हैं notice of examination for combined graduate level examination 2020, ये 2021 के लिए आया था। आप सिंपली इसको आप लोगों को क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं, देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, आप लोगों को बताने के लिए मैं इसको फिर से डाउनलोड कर रहा हूँ। तो जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं, आप लोगों का ये नेट के स्पीड के क्वालिटी पर डिपेंड करके ये तुरंत डाउनलोड हो जाएगा और आपके सामने ये ओपन हो जाएगा।
जहां आप देख सकते हैं इसके जो जारी करने का जो तारीख है उनतीस बारह दो हज़ार बीस को इसको जारी किया गया था, यानी ये आपका लेटेस्ट SYLLABUS है, यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत सारी चीज़ें बताई जा रही हैं, तो हम लोगों को सिंपली जानना है इसके SYLLABUS के बारे में। तो ये SYLLABUS आप लोगों को 16 नंबर पेज से शायद मिलेगा। मैं इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे जा रहा हूँ, जहाँ मैं आप लोगों को बताने का इसमें जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है किसी भी एग्ज़ाम के रिलेटेड वो सारी चीज़ों को इसमें प्रोवाइड करवाया गया। आप इसको वीडियो को पॉज करके या खुद आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसमें किस किस प्रकार के ए, ये वैकेंसीज़ हैं, इसका इसके लिए क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, एज का क्या क्राइटेरिया, सारे चीज़ आपको इसमें मिल जाएंगे। बस हम लोगों को अभी SYLLABUS को देखना है, तो इसको स्क्रॉल करते हुए मैं नीचे जा रहा हूँ, जहाँ मैं आप लोगों को SYLLABUS भी दिखाने का प्रयास करूँगा। फ्रेंड्स, ये आप इस इससे जो है आप टीयर वन, टीयर टू, टीयर थ्री सारे SYLLABUS को आप डाउनलोड कर सकते हैं। बस सिंपली आप लोगों को क्या करना है, इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है। और मैं आप लोगों के सामने ये इसको बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इसको स्क्रॉल करते हुए। देखिए, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ से आपका शुरू हो गया। स्कीम कहने का मतलब हुआ कि इसको, इस एग्ज़ाम को किस प्रकार से ये लिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं टीयर वन में आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, उसके बाद टीयर टू में जो है सो आपका आप, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, उसके बाद टीयर थ्री में आपका पेन पेपर बेस्ड एग्जामिनेशन है, उसके बाद चौथे नंबर में आपका जो है सो टेस्ट होगा, जिसको स्किल टेस्ट भी बोलते हैं। और इसी के नीचे आपका जो है यहाँ पर किस प्रकार से इसका एग्ज़ाम का क्या पैटर्न है उसको बताया जा रहा है कि जनरल इंटेलिजेंस से 25 क्वेश्चंस रहेंगे, जनरल अवेयरनेस सेक्शन से 25 क्वेश्चंस रहेंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से, English से, फिर पेपर टू जो है आपका वो वो किस प्रकार से रहेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताने का बताया गया अच्छे तरीके से, जिसको आप देख सकते हैं सारे टाइमिंग वगैरह यहाँ पर सब चीज़ मौजूद है। उसके बाद यहाँ पर स्किल टेस्ट के भी बारे हैं। उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं पेज नंबर उन्नीस से आपका जनरली जो है SYLLABUS शुरू हो रहा है टीयर वन एग्जामिनेशन के लिए। इसके नीचे टीयर टू, टीयर थ्री और टीयर फोर एग्जामिनेशन का भी आपका क्या है SYLLABUS प्रोवाइड किया गया है। तो सबसे पहले हम लोग टीयर वन एग्जामिनेशन को देखते हैं। तो टीयर वन एग्जामिनेशन में आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, तो इसमें आप सिंपली आप लोगों को रीजनिंग से रिलेटेड यहाँ पर जो है सो SYLLABUS दिया गया है। देख सकते हैं एनालॉजीज है, सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस है, स्पेस विजुअलाइजेशन है, स्पेशियल मेमोरी है, यानी इसका जो भी SYLLABUS आप लोगों को पढ़ना है वो सारे SYLLABUS को यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाया गया है। तो यहाँ से आप रीजनिंग के SYLLABUS को देख सकते हैं। उसके नीचे वाले पोर्शन में आपका जनरल अवेयरनेस का जो सेक्शन है, यानी जिसको जीएस सेक्शन भी बोलते हैं, तो इसमें आपका क्या Physics, Chemistry, बायोलॉजी में इससे रिलेटेड चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर इसका भी SYLLABUS जो है वही है, देख सकते हैं नीचे आप लोगों को specially parting history, culture, geography, economic science, general science, ये सारी चीज़ों को आप लोगों को बेसिक लेवल से प्रिपेयर करना है। उसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें, यानी जिसमें मुख्य रूप से आप लोगों को मैथमेटिक्स पे फोकस करना है, मुख्य रूप से आपको मैथमेटिक्स से मैथमेटिक्स के सवाल इसमें आते हैं।
तो इसमें देख लीजिए नंबर परसेंटेज है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, बिजनेस मिक्सचर है, एलिगेशन है, टाइम एंड डिस्टेंस है। ये सारी SYLLABUS जो है सो आपके मैथ्स का ये SYLLABUS है, जिसको आप वीडियो को पॉज करके जरूर पढ़ सकते हैं। और आप लोगों के जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इसका पूरा एक डिटेल भी वीडियो लेकर के आने वाला हूं, जिसमें मैं आप लोगों को सारे SYLLABUS को बेस्ट टॉपिक वाइज क्लासीफाई करके बताने वाला हूं कि जिसमें किस किस टॉपिक को अगर आप लोग पढ़ लेते हैं कम समय में तो आप अपना सिलेक्शन पक्का करवा सकते हैं। सी एच एस एल के लिए ऑलरेडी अपलोड किया जा सक जा चुका है, वीडियो के आई बटन से आप जा करके उसको देख सकते हैं। उसके बाद देखिए English कंप्रीहेंशन के लिए यहाँ पर जो है आपका English कंप्रीहेंशन का भी जो है यहाँ पर SYLLABUS दिया गया है। उसके बाद जो है सो यहाँ पर टीयर टू का जो SYLLABUS है वो भी नीचे दर्शाया गया। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टीयर टू एग्जामिनेशन, पेपर वन का जो SYLLABUS है उसको भी बताया जा रहा है, पेपर टू का जो SYLLABUS है उसको भी बताया जा रहा है। यानी यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, मुख्य रूप से सारे SYLLABUS को जो पेपर वन है, पेपर टू है, पेपर थ्री है और पेपर फोर है, मुख्य रूप से चार जो एग्जाम, चार जो आप लोगों के एग्जाम होने हैं, सारे एग्जाम होने वाले हैं, सारे SYLLABUS को आप मुख्य रूप से डाउनलोड कर सकते हैं। बस इसमें मैं एक बार आप लोगों को फिर से इसको रिकॉल कर दे रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों को एसएससी के वेबसाइट पर जाना है, S S C dot N I C dot in, उसके बाद इसको सर्च कर देना है। अगर आप लोग इस पर रजिस्टर्ड होंगे तो अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को डाल करके लॉगिन हो जाना है, या अगर आप एक नए यूज़र हैं तो नीचे आप लोगों को स्क्रॉल करते हुए आना है और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर आप लोगों को आना है और वहाँ पर 29 दिसंबर को जो इसका जो नोटिफिकेशन आया था उसको सिंपली डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपके सामने यहाँ पर अठारह उन्नीस नंबर पेज से आपका जो है मुख्य रूप से SYLLABUS शुरू हो रहा है और इसमें जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम के रिलेटेड है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी। अगर टीयर थ्री, टीयर थ्री के एग्ज़ाम की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टीयर थ्री का जो एग्जामिनेशन है, पेपर थ्री जो स्टैटिक्स है उससे, उससे, उसके SYLLABUS को भी यहाँ पर बताया जा रहा है। तो आप इस SYLLABUS को डाउनलोड करके सारी जो बेसिक फीचर्स है, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन सी सावधानी बरतनी, सारे चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स यहीं पर मैं इस वीडियो को एंड, एंड करता हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और, अ, ला-, अ, इस पर कमेंट करना ना भूलें। और इसके बेस्ट टॉपिक वाइज टॉपिक जानने के लिए, SYLLABUS को पढ़ने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़े रहें। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you all. Take care of yourself.